Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ एक डिलीशियस और हेल्दी डिश की रेसिपी शेयर करेंगे। आज हम बनाएंगे masala chana chaat. ये बहुत हेल्दी है क्योंकि हमने इसमें जो चने इस्तेमाल किए हैं उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत हाई है और चने प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है। masala chana chaat को मुंबई में चना चटपटी के नाम से भी जाना जाता है। ये मुंबई का एक फेमस स्ट्रीट फूड है। वैसे तो chana chaat बनाने के अलग-अलग तरीके होते हैं, लेकिन आप हमारे बताए इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत कम मेहनत में और आसानी से chana chaat बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। chana chaat बनाने के लिए हमने यहाँ पर सोक करके बॉईल किए हुए चने लिए हैं। हमने 2 कप काले चने लिए और इन चनों को हमने ओवरनाइट पानी में भिगो दिया था। फिर हमने इनको बॉईल करने के लिए 1.5 कप पानी और आधा टीस्पून नमक ऐड करके मीडियम फ्लेम पर 3 सीटी आने तक अच्छे से बॉईल कर लिया। chana chaat का मसाला बनाने के लिए हम एक पैन में ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा और 2 चुटकी हींग। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे कटी हुई हरी मिर्च। देखिए, हमने यहाँ पर जो हरी मिर्च ऐड की है वो ज़्यादा तीखी नहीं है। कुछ सेकंड तक हम इनको तेल में सोटे करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम तेल में कुछ सेकंड तक सोटे करेंगे। देखिए, आप यहाँ पर अदरक लहसुन के पेस्ट की जगह बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में हमने लिया है 1/4 टीस्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून जीरा पाउडर, 1 टीस्पून चाट मसाला और 1 टीस्पून धनिया पाउडर। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे और इन मसालों को हम लो फ्लेम पर तेल में अच्छे से भून लेंगे। सारे सूखे मसाले ऐड करने के बाद हमने इसे 1 मिनट तक तेल में भून लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बॉईल किए हुए चने। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इन चनों को मसालों के साथ 2 मिनट तक पकाएंगे।
दो मिनट तक मसालों के साथ चनों को पकाने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस स्टेज पर हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। ध्यान रहे कि हमने चनों को बॉईल करते वक्त नमक ऐड किया था, इसलिए अभी हम सिर्फ हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। तो हमने चनों को रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया। रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू को इस तरह के छोटे पीसेस में कट कर लिया और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज और दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ पुदीना और चार टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून नींबू का रस। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून काला नमक। देखिए, आप यहाँ पर काले नमक की जगह नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले हमने जो नमक ऐड किया था वो चनों के लिए था और ये जो हमने काला नमक ऐड किया है वो चाट के लिए है। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, इस स्टेज पर आप चेक कर लें, अगर आपको इसमें चाट मसाला या फिर किसी मसाले की कमी लग रही हो तो आप अपने हिसाब से उसे ऐड कर सकते हैं। फिर इसे सर्व कर लेंगे। chana chaat को सर्व करने के बाद हम इसमें गार्निशिंग के लिए अनारदाने ऐड कर रहे हैं। अनारदाने बिल्कुल ऑप्शनल है। और गार्निशिंग के लिए हम इसमें बेसन की सेव ऐड करेंगे, थोड़े से अनारदाने और ऐड कर देंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। तो खाने के लिए तैयार है हेल्दी और टेस्टी masala chana chaat. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।